नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका विन्ध्या टाइम्स में। बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री एक बार फिर सुर्खियों में हैं। उन्होंने कहा कि आजकल उल्टा जमाना आ गया है, लड़का लड़का और लड़की लड़की आपस में विवाह कर रहे हैं। केंद्र सरकार ने भी इस तरह की शादी को मान्यता देकर हद कर दी। ऐसा तो विदेशों में होता था, अब तो हमारे देश में भी होने लगा। हालांकि केंद्र सरकार समलैंगिक शादी को मान्यता देने के खिलाफ है। सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दिए हलफनामे में कहा है कि यह भारतीय परंपरा के मुताबिक नहीं है। आपको बता दें, पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जबलपुर के पनागर में आयोजित श्री भागवत गीता कथा में बोल रहे थे। रविवार को कथा का दूसरा दिन था। उन्होंने कहा कि हनुमान जी अब बचाओ, पहले जमाना अच्छा था, लड़के की शादी लड़की से होती थी, लेकिन आजकल तो कार्ड पढ़ना पड़ता है कि लड़के की शादी लड़की से हो रही है या लड़के से। हम तो एक दिन सोच रहे थे, बताओ ऐसे ही युग में हमारा जन्म हुआ जब लड़के लड़के आपस में शादी कर रहे हैं। यह विदेश में बहुत चलता है, अब यह हमारे शहरों में होने लगा है। लड़के के विवाह के लिए लड़की की आवश्यकता ही नहीं है। केंद्र सरकार ने समलैंगिक शादियों को कानूनी मान्यता देने का विरोध किया है। आपको बता दें, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में केंद्र ने इसको लेकर हलफनामा दायर किया था, जिसमें बताया गया कि सरकार इसके पक्ष में नहीं है। केंद्र ने कोर्ट में छप्पन पेज का हलफनामा दाखिल किया। इसमें कहा गया कि समलैंगिक शादी भारतीय परंपरा के मुताबिक नहीं है। यह पति पत्नी और उनसे पैदा हुए बच्चों के कॉन्सेप्ट से मेल नहीं खाती। हलफनामे में समाज की वर्तमान स्थिति का भी जिक्र है। केंद्र ने कहा, अभी के समय में समाज में कई तरह की शादियां, शादियों को, संबंधों को अपनाया जा रहा है, हमें इस पर आपत्ति नहीं है।